तो यार रूसो ब्रदर्स ने एआई के हेल्प से बना दिया अवेंजर्स को, डीसी में हो गया मेजर कांड और somehow multiverse of madness best movie बन गई। ऐसी कई सारे मेजर अपडेट्स हैं आज के नर्डी न्यूज में, तो एज ऑलवेज कुछ भी मिस नहीं करना चाहते तो वीडियो एंड तक जरूर देखना। चलो स्टार्ट करते हैं डीसी में हुए कांड से। I guess अभी तक सबको पता चल ही गया होगा, लेकिन मैं एक प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड वे में अच्छे से समझा देता हूं। तो देखो लास्ट वीक हुआ क्या कि सबसे पहले खबर आई कि वंडर वुमन 3 जो आने वाली है उसको कैंसिल कर दिया गया है, मतलब इस मूवी का सीक्वल बनेगा ही नहीं। और इस खबर के आने के बाद बैक टू बैक कई सारे न्यूज आने लगे। सब में लगभग एक ही चीज था कि ये मूवी कैंसिल हो गई, वो मूवी कैंसिल हो गई। सबसे पहले तो Wonder Woman 3, then Man of Steel 2, then the Flash 2, फिर ब्लैक एडम का सीक्वल, फिर स्टैटिक शॉक की मूवी, इसके बाद ब्लैक कैनेरी की मूवी, फिर ग्रीन लैंटर्न कॉप्स की मूवी, इसके बाद जे जे अब्राम्स की सुपरमैन की मूवी, माइकल कीटन के Batman की सोलो मूवी, आवरमैन और रिसेंटली अनाउंस कॉन्स्टेंटीन का सीक्वल कियानू रीव्स के साथ। तो इन सब की मूवी को लेकर कहीं ना कहीं किसी ना किसी न्यूज पोर्टल पे खबर आई कि ये सब कैंसिल हो चुके हैं। वैसे वंडर वुमन 3 को लेकर कुछ ज्यादा डिटेल्स आए हैं कि पैटी जेनकिंस ने जो स्क्रिप्ट लिखा था वो वार्नर ब्रदर्स में किसी को पसंद नहीं आया था, जिसपे उन्हें रिक्वेस्ट किया गया कि वो स्क्रिप्ट को रीराइट करें और इसी पे पैटी जेनकिंस ने एग्री नहीं किया और उन्होंने ये प्रोजेक्ट छोड़ दिया। ब्लैक एडम के सीक्वल को कैंसिल होने का रीजन ये बताया जा रहा है कि फर्स्ट पार्ट से ही वार्नर ब्रदर्स को मेजर लॉस हुआ है, अराउंड 50 मिलियन टू 100 मिलियन का लॉस, ऐसा वैरायटी वालों ने अपने रिपोर्ट में बताया। हालांकि ऐसी भी खबर आई है कि इसकी एक स्पिन ऑफ मूवी आने वाली है हॉकमैन के कैरेक्टर पे। Then Aquaman 2 को लेकर भी ये बोला गया कि ये जेसन मोमोआ की लास्ट मूवी होने वाली है एज एक्वामैन। तो ऐसा समझो कि अपकमिंग जो भी मूवीज आने वाली थी डीसी में उसको लेकर ये खबर आई कि भाई ये कैंसिल हो गई, ये कैंसिल हो गई, इसमें कोई चेंजेस हो गए, पूरा वीक यही रहा। एंड ऑब्वियसली इससे फैंस बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटेड हुए and hashtag fire James Gunn trend होने लगा। लेकिन टेंशन नहीं लो, जेम्स गन ने खुद इस पे रिस्पॉन्ड किया है। उन्होंने बोला कि जितने भी रिपोर्ट्स एंड न्यूज आए हैं उनमें से कुछ बात सही है, कुछ बात आधी सच है और कोई कोई न्यूज तो पूरी तरह से गलत है। इवन सारे फैंस ये भी गुस्सा थे कि मैन ऑफ स्टील 2 को क्यों कैंसिल किया गया। इस पे जेम्स गन ने कुछ डायरेक्ट रिप्लाई तो नहीं दिया है, बस उन्होंने यही बोला है कि सुपरमैन उनके लिए और डीसी के लिए सबसे ज्यादा हाई प्रायोरिटी कैरेक्टर है। वैसे क्या लगता है, क्या जेम्स गन डीसी के यूनिवर्स को रिवाइव कर पाएंगे? I am sure कि इस पे सबका डिफरेंट ओपिनियन होगा, जो कि ऑब्वियस भी है। लेकिन यही ओपिनियन आप प्रोबो पे क्यों नहीं सबमिट करते? अब आप सभी का नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि ये प्रोबो क्या है। अरे प्रोबो इंडिया का पहला ओपिनियन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जहां पर 10 मिलियन प्लस यूजर्स हैं। सोशल मीडिया पर ओपिनियन देकर आपको पैसे तो नहीं मिलते, लेकिन प्रोबो पर यस और नो में आंसर देकर आप पैसे कमा सकते हो। यहाँ सिर्फ मूवीज या सीरीज ही नहीं, आप news, weather, fun, finance, current affairs, Bollywood, इन जैसी कई कैटेगरीज में अपना ओपिनियन दे सकते हो। चलो Avatar way of the water से रिलेटेड एक ओपिनियन पर ट्रेड करते हैं। तो सवाल है कि क्या अवतार 2 फर्स्ट मूवी का रिकॉर्ड तोड़कर हाईएस्ट ग्रॉसिंग मूवी बन पाएगी? My answer is definitely yes. तो मैंने यस पर पैसे इन्वेस्ट किए और क्योंकि मैं श्योर हूं तो नीचे दिए गए क्वांटिटी स्लाइडर को इंक्रीज करके अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ा दिया और ओपिनियन सबमिट कर दिया। अपने कमाए हुए प्रॉफिट आप इजिली ट्रांसफर कर सकते हो यूपीआई, पेटीएम एंड जीपे और कार्ड के थ्रू सीधे बैंक अकाउंट में। तो जाओ और डिस्क्रिप्शन लिंक से प्रोबो ऐप डाउनलोड करके पच्चीस रुपए तक का welcome bonus भी पाओ और अपना ओपिनियन शेयर करके ढेर सारे प्रॉफिट्स कमाओ। चलो अब डीसी पे आगे बात होगी, पहले कुछ कॉन्सेप्ट आर्ट देख लेते हैं जो कि ब्लैक पैंथर वकांडा फॉरएवर से रिलीज किए गए। यहाँ आप देख ही सकते हो कि शूरी के बहुत सारे नए कॉन्सेप्ट आर्ट रिलीज किए गए हैं जो कि मूवी में यूज नहीं हुए थे। इवन रिरी विलियम्स के आर्मर के भी कई सारे अल्टरनेट लुक यहाँ रिलीज किए गए हैं। मैं जल्दी जल्दी सारे कॉन्सेप्ट आर्ट पार कर दे रहा हूँ, आप लोग चाहो तो रोक कर देख लेना। चलो अब आगे बढ़ते हैं अपने फेवरेट सेक्शन कुछ छोटे मगर मेजर अपडेट्स पे, जहां सबसे पहले तो एचबीओ मैक्स का नाम चेंज होने वाला है और इसे सिर्फ अब मैक्स बोला जाएगा। ये डिसीजन लिया गया डिस्कवरी प्लस और एचबीओ मैक्स के मर्जर के बाद। तो हाँ, अब इसका नाम मैक्स रहेगा और क्या पता इस पे सूर्यवंशम भी दे दे।
भीगा भीगा है समा, ऐसे में है तू कहाँ, मेरा दिल ये पुकारे।
Then Marvel studios की तरफ से एक मेजर खबर आई है कि स्टूडियोज के हेड ने ये डिसाइड किया है कि 2023 से ये लोग कम सीरीज एंड मूवीज रिलीज करेंगे। मतलब हम मार्वल वाले समझ गए हैं कि फैंस को क्वालिटी चाहिए, क्वांटिटी नहीं। Then हाँ, क्वांटमेनिया का ट्रेलर जब से आया था सब यही बोल रहे थे कि इसमें एंटमैन मर जाएगा, लेकिन एक नई खबर उड़ते उड़ते आई है कि इसमें एंटमैन का कैरेक्टर नहीं मरने वाला, बल्कि ऊपर से एंटमैन का कैरेक्टर फ्यूचर में बाकी सुपर हीरोज को कैंग के अगेंस्ट लीड करेगा। मतलब for sure Avengers Kang dynasty में एंटमैन दिखने वाला है। हाँ, ये ऑफिशियल न्यूज नहीं है, बस उड़ती उड़ती खबर है। देना एक मेजर न्यूज है वेंसडे से। तो आपने ऑब्वियसली ये सीरीज देखी हो या नहीं देखी हो, इसको डांस करते हुए देखा ही होगा। तो अब ऐसे रिपोर्ट्स आ रहे हैं कि मार्वल स्टूडियोज वेंसडे के डायरेक्टर, मैं मैं ऑब्वियसली उनका नाम नहीं पढ़ना चाहता हूँ, आप लोग स्क्रीन पे पढ़ लेना। तो इन्हीं से मार्वल स्टूडियोज डिस्कशन में है एगेथा की सीरीज के लिए। यहीं पर मार्वल वालों ने अवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर और एंड गेम के दो नए पोस्टर्स रिलीज किए हैं। साथ ही एक मेजर न्यूज रही कि पीपल चॉइस अवार्ड में मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस को बेस्ट मूवी ऑफ 2022 का अवार्ड मिला है। नॉमिनेशन में द Batman और टॉप गन मैवरिक जैसी मूवीज भी थी। और भाई मैं सही में बोलूंगा कि कोई कितना भी हार्डकोर मार्वल फैन हो, वो मुंह पे बोले या ना बोले, पर वो जानता है कि द Batman और टॉप गन मैवरिक ये दोनों ही मूवीज मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस से बहुत ज्यादा बेटर थी। लेकिन फिर भी आपके क्या थॉट्स हैं कमेंट में बता देना। आगे बढ़े तो है फ्लैश का सीजन 9, मतलब इसका फाइनल सीजन। तो इसका final season next year February 8 से प्रीमियर हो जाएगा और इसको लेकर सीडब्ल्यू के प्रेसिडेंट ने बोला है कि सीजन 9 में गेस्ट अपीयरेंस, दूसरे कैरेक्टर्स का कैमियो और बहुत सारे ट्विस्ट भरे रहेंगे। मतलब हाँ, सीजन 9 को एक प्रॉपर एंडिंग दी जा रही है पूरे फन के साथ। यहीं पे रूसो ब्रदर्स ने एआई से कुछ अवेंजर्स को क्रिएट किया है। उन्होंने अपने सोशल मीडिया पे ये कुछ फोटो शेयर किए अवेंजर्स के एआई जनरेटेड वर्जन्स का। इनमें से कौन सा वर्जन आपको सही लगा कमेंट में जरूर बताना। भाई थानोस को देखकर ऐसा क्यों लग रहा है कि इसने आंखों का ऑपरेशन कराया है। Then एक और मेजर स्टेटमेंट है रॉबर्ट डाउनी जूनियर की तरफ से। तो आपको पता ही होगा कि क्वेंटिन टेरेंटिनो ने मार्वल को लेकर एक स्टेटमेंट दिया था रिसेंटली कि कैसे मार्वल में कैरेक्टर स्टार्स होते हैं ना कि एक्टर। इस पे आरडीजे ने बहुत ही मैच्योर रिस्पॉन्स दिया है। उनसे जब इस स्टेटमेंट पे रिएक्शन करने के लिए बोला गया तो उन्होंने बोला कि यार ये सबसे ऊपर बढ़ो, ये सबसे आगे बढ़ो। मूवी इंडस्ट्री में हम लोग सब एक कम्युनिटी हैं और सबके लिए बहुत इनफ जगह है।
एक साथ को एग्जिस्ट करने के लिए। तो हाँ यार, मेरे अकॉर्डिंग तो बहुत अच्छा स्टेटमेंट है। फिर भी आपको क्या लगता है कमेंट में बता देना। फिर हाँ, लोगन की मूवी आपने देखी होगी तो इसके डायरेक्टर जेम्स मैनगोल्ड ने ये बोला है कि वो डीसी स्टूडियोज में काम करने में इंटरेस्टेड हैं। मतलब हाँ, वो डीसी के किसी कैरेक्टर को लेकर मूवी डायरेक्ट करना चाहते हैं। फिर हाँ, ब्लैक एडम जिसने अभी तक नहीं देखा तो टेंशन लेने की बात नहीं है, अब दिसंबर 16 को इसको एचबीओ मैक्स पे रिलीज कर दिया जाएगा। तो यार ये थे छोटे मगर मेजर अपडेट्स। अब आगे बढ़ते हैं Daredevil और डेडपूल 3 पे। तो सबसे पहले Daredevil बॉर्न अगेन के कुछ कास्टिंग अपडेट्स हैं, जहां एक्ट्रेस मार्गरेटा लेवाइवा एंड सैंड्रीन हॉल्ट को इस सीरीज में कास्ट किया गया है। फिर एक्टर मैनी जैसिंटो, जिन्हें हमने रिसेंटली टॉप गन मैवरिक में देखा था, उन्हें भी इस सीरीज में एक रोल को लेकर अप्रोच किया गया था, लेकिन उन्होंने ये ऑफर रिजेक्ट कर दिया। फिर चार्ली कॉक्स ने रिसेंटली एक इंटरव्यू में स्टेटमेंट दिया कि Daredevil बॉर्न अगेन का जैसा टोन है और ये जैसा कैरेक्टर है, तो इससे डेडपूल 3 में भी इस कैरेक्टर का अपीयरेंस हो सकता है। एक तरह से डेडपूल 3 में Daredevil का कैमियो हो सकता है, ऐसा उन्होंने हिंट दिया है। वैसे आपको पता होगा ही कि डेडपूल 3 में टीवीए, मॉबियस इन सब के दिखने का र्यूमर है। चलो अब आगे बढ़ते हैं Batman से रिलेटेड अपडेट पे, जहां सबसे पहले तो पेनीवर्थ की जो सीरीज है उसमें Batman का कैमियो हो सकता है, ऐसा इसके शो रनर ब्रूनो हेलर ने बोला है। फिर हाँ, एक्वामैन 2 में रिसेंटली रीशूट हुए थे, जिसमें बेन एफ्लेक के Batman को ऐड किया गया था। ये न्यूज सबको पता है। लेकिन रिसेंटली एक टेस्ट स्क्रीनिंग हुआ जिससे ये खबर आई है कि बेन एफ्लेक का Batman इस मूवी में है ही नहीं। तो हाँ, हो सकता है कि टेस्ट स्क्रीनिंग के बाद कुछ चेंजेस किया जाए या फिर मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन में हमें Batman दिखे। फिर हाँ, मैंने पहले भी बताया कि माइकल कीटन की जो Batman की सोलो मूवी थी उसे कैंसिल कर दिया गया। तो इसी को लेकर यह भी रिपोर्ट है कि ये जो मूवी होने वाली थी ये Batman बियॉन्ड की स्टोरी लाइन को फॉलो करती। और हाँ, रिसेंटली Batman के legendary voice actor Kevin Conroy की डेथ हुई थी, आप सबको पता है। तो इन्होंने अपना voice last time Suicide Squad Kill the Justice League game में दिया था और इस गेम का ऑफिशियल ट्रेलर आ चुका है। तो हाँ, ये गेम केविन कॉनरॉय की लास्ट प्रोजेक्ट होगी एज Batman. और हाँ, Batman की बात हो रही है तो जोकर की सीक्वल का भी खबर दे दूं कि जोकर 2 का शूटिंग स्टार्ट हो चुका है और मूवी से वॉकिन फिनिक्स का ये फर्स्ट लुक रिवील किया गया। चलो इन the end आते हैं सुपरमैन से रिलेटेड अपडेट्स पे। तो मैन ऑफ स्टील 2 कैंसिल हो गया है, ऐसी खबर आई है, मैंने स्टार्टिंग में बताया। तो इसी को लेकर यह भी रिवील हुआ कि इसका एक स्टोरी लाइन पीकी ब्लाइंडर्स के क्रिएटर स्टीवन नाइट ने लिखा था, लेकिन उनकी जो स्क्रिप्ट थी वो वार्नर ब्रदर्स को इंप्रेस नहीं कर पाई। पर हाँ, मैं श्योर हूँ कि सुपरमैन के रोल में हेनरी कैविल ही दिखेंगे। वैसे कुछ रिपोर्ट्स ऐसे भी आए हैं कि ब्लैक एडम में हेनरी कैविल के कैमियो से पहले उनके सुपरमैन का रिटर्न ऑलरेडी एक मूवी में प्लान किया जा रहा था, जो कि क्राइसिस ऑन इन्फिनाइट अर्थ को अडेप्ट करती। तो let's see, क्या पता फ्यूचर में हमें यही स्टोरी लाइन देखने को मिल जाए। वैसे फ्लैश की अपकमिंग मूवी में हेनरी कैविल का कैमियो भी होने वाला है, तो इसी को लेकर शायद वार्नर ब्रदर्स डिस्कशन में है कि इस मूवी में सुपरमैन को दिखाया जाए या नहीं दिखाया जाए। तो चांसेस हैं कि उनका कैमियो इस मूवी से कट हो जाएगा, शायद ऐसा एजरा मिलर के बिहेवियर के चलते हो रहा होगा। पर हाँ, फ्लैश की मूवी का रिलीज डेट अब चेंज कर दिया गया है और ये मूवी एक वीक पहले जून 16, 2023 में रिलीज होगी। तो यार ये थे इस वीक के अपडेट्स। होप सो कि आप पूरी तरह से अपडेटेड हो गए होंगे। इफ हाँ तो वीडियो लाइक एंड शेयर करना और अपना ओपिनियन शेयर करने के लिए प्रोबो ऐप जरूर डाउनलोड करना, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। आस्क नर्ड का एपिसोड 5 देखने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें और स्पाइडरमैन की सिनेमैटिक हिस्ट्री जानने के लिए नीचे वाली। मैं जल्दी और नए वीडियो लेकर आऊंगा। Till then be desi be nerd.